नमस्कार, मैं Pritika Majumdar, स्वागत है आप सब लोगों का astro tak चैनल में। आज आप लोगों के लिए आज एक नया totka लेके आई हूँ और ये totka हर किसी के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। ये totka अच्छे से सुन लीजिएगा और पेन और पेपर लिखे बैठ जाइएगा। ये totka है तंत्र से सुख समृद्धि की विधि। बहुत लोग हैं बहुत परिश्रम के बाद भी कारोबार में उनका मुनाफा नहीं होता और उनके धन आकर घर में आकर भी खर्च हो जाते हैं। यदि परिश्रम के पश्चात भी कारोबार किसी का ठप हो जाता है, यदि धन घर में आकर भी वो खर्च हो जाते हैं, ऐसे परेशानियों के लिए आज जो मैं आपको उपाय बताने वाली हूँ ये ऐसे हर किसी के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। जैसे किसी भी गुरु पुष्य योग जिस दिन होगा उस दिन शुभ चंद्रमा के दिन, अगर उस दिन पूर्णमासी भी हो तो आप सुबह नहा धो के एक आपको थैली तैयार कीजिए जो लाल हो या पीला रंग की, सूती की हो या रेशम की थैली आप तैयार कर लीजिए छोटा सा उस, और आप खुद नहा धोकर हरा कपड़े पहन के हरा आसन में आप बैठ जाइए। सामने आप गणेश जी की एक फ़ोटो रख लीजिए। फ़ोटो के सामने आप धूप दीप जलाइए, जो प्रसाद आप रखिए, मोदक का भोग लगाइए। गणेश जी को जो बहुत पसंद है मोदक का भोग वो रखिए। गणेश जी के लिए मोतीचूर की लड्डू का भी भोग साथ में रखिए। और आप क्या करेंगे ये कि उस जो थैली आपने तैयार किया उसमें 7 मूंग की दाने, 10 ग्राम साबुत धनिया, एक पंचमुखी रुद्राक्ष, एक चांदी के रुपया, 2 सुपारी, 2 हल्दी की गांठ रखकर दाहिने मुंह के गणेश जी को शुद्ध घी की दीपक सामने आप रखिएगा। और पूजा आप जैसे नित्य पूजा करें ऐसे नित्य पूजा आप करिएगा। पूजा करने के बाद गणेश जी की जो मंत्र है ओम गंग गणपतये नमः, इसका आप 1008 बार जप करें। ऐसे आप 21 दिन जप करने के बाद, जैसे उस दिन तो आप जप करके वो थैली जो है कैश बॉक्स में रख देंगे, पर आगे आपको इस मंत्र को जब भी आप पूजा के लिए आप बैठेंगे, रोज़ की पूजा के लिए बैठेंगे, तो 108 बार आप गणेश जी का ओम गंग गणपतये नमः इस मंत्रों का 108 बार आप ज़रूर जप करें। ऐसा 21 दिन तक आपको करना पड़ेगा। देखिए आपके जो सारे परेशानी है वो समाप्त हो जाएगा जल्दी से जल्दी।
तो आज के लिए मैं आप सब लोगों के सामने इजाज़त लेती हूँ। अगला वीडियो में फिर नया आप लोगों के सामने totke लेके आती हूँ, कोई नया साधना लेके आती हूँ, कुछ नया जो काला जादू के बारे में बात करने आती हूँ। तो जब तक मुझे इजाज़त दीजिए, नमस्कार।